सो फाइनली बच्चों हमने कल बात कर लिया था कि पुंकेसर क्या है, सूक्ष्म बीजाणुपर्ण क्या होते हैं, सूक्ष्म बीजाणुधानियाँ क्या है और कैसे सूक्ष्म बीजाणुधानियों में सूक्ष्म बीजाणु का निर्माण सूक्ष्म बीजाणु मातृ कोशिका से हो रहा था और इस क्रिया को कैसे सूक्ष्म बीजाणु जनन कहते हैं। तो सूक्ष्म बीजाणु जनन देख लिया था, अपरिपक्व परागकोश की संरचना देख ली थी, सूक्ष्म बीजाणु पर्ण देखे यानी पुंकेसर की बात कर ली थी। तो पुंकेसर के अंदर सूक्ष्म बीजाणु धानियाँ पाई जाती हैं, सूक्ष्म बीजाणु धानियों के अंदर सूक्ष्म बीजाणु मातृ कोशिका पाई जाती हैं और वहीं पर क्रिया होता है सूक्ष्म बीजाणु जनन और बनते हैं सूक्ष्म बीजाणु। और सूक्ष्म बीजाणु बनने के बाद क्या होता है, कैसे परिवर्धन करके और कैसे नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है और नर युग्मकोद्भिद की संरचना क्या है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। बस छोटा टॉपिक है, ठीक है जी। चलिए पहले क्या देखा था हमने, पुंकेसर की बात की, फिर हमने क्या की, सूक्ष्म बीजाणु यानी अपरिपक्व परागकोश की बात की, फिर हमने बात किया प्रकोष्ठ जिसको सूक्ष्म बीजाणु धानी कहते थे, फिर माइक्रोस्पोरोजेनेसिस की बात की थी और फाइनली मेरा क्या बना था, चतुष्क गुरु बीजाणु बना था। क्लियर है जी। अब यहीं से मैं बात करने वाला हूं टुडे, यानी यहां से क्या हुआ, मेरा टुडे टॉपिक है, यानी आज से मैं यहीं से स्टार्ट करूंगा कि यहां से आगे कैसे बढ़ता है, ठीक है जी। फाइनली सूक्ष्म बीजाणु जनन की प्रक्रिया जब हो जाती है सूक्ष्म बीजाणु धानियों में, तो एक प्रक्रिया और होता है, नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। अब बात आती है सर नर युग्मकोद्भिद का निर्माण क्या है, यानी ये नर युग्मकोद्भिद का निर्माण सूक्ष्म नर युग्मकोद्भिद का निर्माण जो होता है वह निषेचन की पूर्व घटना होती है पुष्पों में। किसकी घटना होती है बच्चों? निषेचन की पूर्व घटना होती है। और निषेचन की पूर्व घटना कैसे हो रही है, आइए हम बात कर ले रहे हैं। नर युग्मकोद्भिद का निर्माण कैसे होता है, चलिए शुरू करते हैं। फाइनली बना क्या था, चतुष्क, यहीं से स्टार्ट करेंगे कि चतुष्क गुरु बीजाणु जब बन गए थे, सॉरी चतुष्क लघु बीजाणु जब बन गया था, तो यह चतुष्क लघु बीजाणु, चतुष्क लघु बीजाणु कब बने थे, तो चतुष्क लघु बीजाणु बना था बच्चों लघु बीजाणु जनन प्रक्रिया के द्वारा। अब यहीं से करना कुछ नहीं है, यहीं से करना क्या है कि लघु बीजाणु परिवर्धन करता है, बस यहीं से बस एक टॉपिक लिखना है। लघु बीजाणु क्या करता है, परिवर्धन करता है या डेवलपमेंट करता है। क्या करता है बच्चों, डेवलपमेंट करता है। और डेवलपमेंट जब करेगा तो क्या होगा, पहले ये चारों फ्री होंगे। क्या होंगे, ये चारों ही चतुष्क क्या हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे, है ना। क्या हो जाएगा, फ्री माइक्रोस्पोर। कौन सा है जी, फ्री माइक्रोस्पोर। क्लियर है जी। अब फ्री माइक्रोस्पोर मतलब स्वतंत्र लघु बीजाणु हो गए। कितने हैं, फोर, यानी चार लघु बीजाणु हैं। तो क्या हुआ, एक लघु बीजाणु मातृ कोशिका से कितने, एक लघु बीजाणु एम एम सी से क्या मियोसिस के पश्चात, किसके पश्चात बच्चों, मियोसिस के पश्चात कितने लघु बीजाणु बने, चार। एग्जाम में पूछ सकता है कि एक लघु बीजाणु मातृ कोशिका से कितने लघु बीजाणु बनते हैं, तो चार बनते हैं। क्लियर है जी। अब इसके आगे क्या देखना है, मुझे ये देख रहा ना, तो जैसे ये फ्री होते हैं, फ्री होने के बाद क्या करते हैं, पुनः ये डेवलपमेंट करेंगे। क्या करेंगे, डेवलपमेंट करते हैं। और डेवलपमेंट करते हैं तो बनाते क्या हैं, ये चारों ही अलग अलग परागकण बनाते हैं, है ना। चारों ही एक संरचना बनाते हैं और इस संरचना को क्या कहते हैं, ये चारों ही अलग अलग संरचना बनाएंगे। क्या बनाएंगे जी? अलग अलग संरचना बनाते हैं और इस संरचना का नाम क्या है अभी मैं बता रहा हूँ। ये चारों ही परिवर्धन करते हैं और परिवर्धन करने के पश्चात अलग अलग संरचना बनाते हैं और इस संरचना का नाम क्या होता है, आइए हम चर्चा कर लेते हैं। ठीक है जी, बस आ गया हमारा वो टॉपिक। नर युग्मकोद्भिद का निर्माण कब होता है? जब सूक्ष्म बीजाणु जनन की प्रक्रिया हो जाती है। सूक्ष्म बीजाणु जनन की प्रक्रिया के बाद चार चतुष्क लघु बीजाणु क्या करते हैं, फ्री होते हैं। फ्री होने के बाद प्रत्येक लघु बीजाणु, प्रत्येक लघु बीजाणु परिवर्धन करके जिस संरचना का निर्माण करता है उसे हम बोलते हैं परागकण। क्या बोलते हैं बच्चों? परागकण कहते हैं और इंग्लिश में इसे pollen grain कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? Pollen grain कहा जाता है। क्लियर है जी? तो pollen grain का निर्माण किससे हुआ? तो pollen grain का निर्माण हुआ माइक्रोस्पोर से। तो प्रत्येक माइक्रोस्पोर डेवलपमेंट करके pollen grain या परागकण का निर्माण करते हैं। सर जी आपने तो बताया है नरयुग्मकोद्भिद का निर्माण ही तो परागकण का निर्माण पढ़ा रहे हैं। कोनो बात नहीं है, कोनो बात नहीं है बच्चों, बस कुछ नहीं करना है और नोट करके जब हम लिख देंगे तो आप मेरे तरफ वोट कर देंगे। कैसे क्या कि माइक्रो नोट क्या करेंगे कि pollen grain को बस कुछ नहीं करना है कि pollen grain क्या है बराबर, pollen grain बराबर male gameto, male gametophyte, बस simple. Pollen grain equal to male gametophyte. यानी कहना क्या बच्चों, कहना यही है कि कुछ नहीं कहना है, कह देना है कि pollen grain को ही male gametophyte कहते हैं। तो हुआ ना निर्माण भैया। अगर पूछ दे नर युग्मकोद्भिद का निर्माण कहाँ होता है, तो कहिएगा नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है लघु बीजाणुधानियों में। किसमें होता है? तो बच्चों लघु बीजाणुधानियों में ही नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। परागकण कहाँ बनते हैं? तो परागकण भी बनते हैं लघु बीजाणुधानियों में ही बनते हैं। यानी परागकोश में परागकण का निर्माण होता है, परागकोश में लघु बीजाणु का निर्माण होता है, परागकोश में ही नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। बोलिए स्वस्ति मैया की जय। परागकोश में किसका निर्माण होता है? नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। तो हमारा टॉपिक हो गया नर युग्मकोद्भिद का निर्माण। अब जैसे ही नर युग्मकोद्भिद का निर्माण हो जाता है, यानी नर युग्मकोद्भिद किसे कहते हैं एग्जाम में पूछ सकता है, तो नर युग्मकोद्भिद वह संरचना है जिसमें नर युग्मक का निर्माण होता है। बच्चों किसका निर्माण होता है? नर युग्मकोद्भिद वह संरचना है जिसमें नर युग्मक का निर्माण होता है। एक नर युग्मकोद्भिद दो नर युग्मक का निर्माण करता है। कब करता है यह आगे हम देखेंगे। फिलहाल हम बात कर लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक सूक्ष्मदर्शी से। जब हमने परागकण की संरचना को देखा तो परागकण की संरचना के देखने के बाद हमें कैसी संरचना दिखाई देती है। तो बच्चों आप लोग लगे रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। तो चलिए इसके आगे हम बढ़ते हैं बिना समय गंवाए, क्योंकि समय तो बहुत कम है, हमने बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी ले ली है। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूं, तुरंत मैं इसके आगे बढ़ रहा हूं कि क्या पहले देख लो, ये माइक्रोस्पोर मदर सेल मियोसिस करते हैं, चार चतुष्क लघु बीजाणु बनाते हैं और ये परिवर्धन करता है तो फ्री हो जाता है चारों लघु बीजाणु, और चारों ही लघु बीजाणु फ्री होकर के स्वतंत्र होकर के चार परागकण का निर्माण करते हैं। और परागकण को ही बोला जाता है बच्चों क्या, परागकण को ही बोला जाता है नरयुग्मकोद्भिद। तो नरयुग्मकोद्भिद का निर्माण माइक्रोस्पोर से होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम क्या बोलते हैं, microscopic structure, microscopic structure of pollen grain. कौन सा ग्रेन भैया? Pollen grain. बहुत ही जल्दी खत्म होगा। Microscopic structure of pollen grain की बात कर लेते हैं। चलिए microscopic structure of pollen grain की जब बात करते हैं तो मुझे जैसे ही हम सूक्ष्मदर्शी में देखते हैं, सूक्ष्मदर्शी में देखने के बाद हमें संरचनाएं कैसी पता चलती हैं, आइए हम उसके बात कर लेते हैं। जैसे हम इसकी संरचना देखते हैं, संरचना देखने के बाद हमें किस प्रकार की संरचना दिखाई देती है उसकी चर्चा हम कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल संरचना है और काफी अच्छा लगने वाला है आप लोग को। तो ये है संरचना, जो हम संरचना किसका देखें, परागकण की संरचना देख रहे हैं। जैसे ही हमने सूक्ष्मदर्शी में देखा, सूक्ष्मदर्शी में देखने के बाद हमें क्या होती है, संरचना दिखाई देती है। सूक्ष्मदर्शी में देखने के बाद क्या होती है, हमें संरचना दिखाई देती है। संरचना कैसे दिखाई देती है, आइए देख लेते हैं। ऐसे कुछ दिखाई देती है, समझ में आ गया जी। जैसे ही हम देखते हैं किसमें, सूक्ष्मदर्शी में देखते हैं, तो सूक्ष्मदर्शी में हमें संरचना कुछ इस प्रकार की दिखाई देती है। क्लियर है जी। और जैसे ही संरचना हमने सूक्ष्मदर्शी में देखा तो सूक्ष्मदर्शी में देखने के बाद हमें संरचना कुछ इस प्रकार की दिखाई देती है। क्लियर। तो इसमें क्या देख रहा आपने, इसमें जब देखा आपने तो इसमें कुछ इस प्रकार की संरचनाएं भी दिखाई दी, एक बड़ा सा ऐसे, और कुछ प्रकार की संरचनाएं आपको ऐसे भी दिखाई दी जो ऐसे भी थे। क्लियर है जी। तो यह है परागकण की संरचना। परागकण की संरचना जैसे ही हम देखते हैं सूक्ष्मदर्शी में तो हमें क्या पता चलता है कि परागकण में यानी नरयुग्मकोद्भिद में दो स्तर पाए जाते हैं। कितने स्तर? दो स्तर हैं। किसमें दो स्तर है भैया? Pollen grain या नरयुग्मकोद्भिद में। दोनों स्तर का नाम क्या है? तो पहला स्तर जो होगा वह हम बोलेंगे पहला स्तर बाह्य चोल है। कौन सा चोल है? बाह्य चोल। अभी दर्शा रहे हैं तुरंत, बाह्य चोल जिसे प्यार से इंग्लिश में एक्साइन कहते हैं। क्या कहते हैं? सॉरी, पहला क्या है बच्चों? बाह्य चोल। बस खत्म होने वाला है, थोड़ा लगे रहिए। बाह्य चोल जिसे इंग्लिश में क्या बोला जाता है? एक्साइन बोला जाता है। और एक्साइन दूसरा क्या है? अंतः चोल है। दूसरा स्तर का नाम क्या है? अंतः चोल होता है। और अंतः चोल को क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? इंटाइन कहा जाता है। अंतः चोल को क्या बोला जाता है बच्चों? इंटाइन कहा जाता है। और इसको दर्शा देंगे, ये बाहर वाला ये है, सॉरी ये बाहर वाला स्तर है बाह्य चोल और अंदर लाल से दो दर्शाया है यह अंतःचोल। बात समझ में आ गया? दो चोल हो गए, ठीक है जी। कितने चोल पाए जाते हैं परागकण में? दो स्तर या दो चोल पाए जाते हैं, बाहर वाले को बाह्य चोल तथा अंतर वाले को अंतःचोल कहा जाता है। और बीच में एक छोटे छोटे छिद्र होते हैं, एक परागकण में एक छिद्र हो सकता है, दो छिद्र हो सकते हैं, जिसे हम जनन छिद्र कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? जनन छिद्र कहा जाता है, जिसको हम जनन छिद्र या जेनाइटल पोर के नाम से भी जानते हैं। और क्या पाया जाता है इसमें? एक छोटा सा केंद्रक पाया जाता है, इसका नाम है जनन कोशिका। कौन सी कोशिका? एक छोटी सी कोशिका पाई जाती है जिसका नाम है जनन कोशिका। और एक बड़ा सा केंद्रक पाया जाता है जिसका नाम है वर्धी केंद्रक। क्या नाम है बच्चों? वर्धी केंद्रक। और एग्जाम में पूछ देता है वर्धी केंद्रक को क्या कहते हैं, तो वर्धी केंद्रक को हम क्या कहते हैं? नलिका केंद्रक भी कहते हैं। कौन सा केंद्रक कहते हैं? वर्धी केंद्रक को नलिका केंद्रक भी कहा जाता है। और नलिका केंद्रक कैसा होता है? तो नलिका केंद्रक होता है अगुणित होता है। कैसा होता है जी? नलिका केंद्रक भी अगुणित होगा, जनन केंद्रक भी, जनन कोशिका भी अगुणित होगी। समझ में आ गया जी? तो इस प्रकार से क्या हो गया, ये जनन सॉरी किसका Structure है, और बीच में क्या होगा? बीच में इसका होता है साइटोप्लाज्म। क्या होता है जी? साइटोप्लाज्म होता है, जिसे हम लोग कोशिका द्रव्य कहते हैं। इस प्रकार से क्या हो गया, ये परागकण की संरचना होगी। तो आप लोग वहां लिख देंगे क्या? Structure of pollen grain. किसका Structure है? Pollen grain का Structure है। और लिखते ही क्या होगा, आपका ये क्वेश्चन समाप्त हो जाएगा। यानी नर युग्मकोद्भिद की संरचना की अगर बात करते हैं तो सूक्ष्मदर्शी से देखने के बाद हमें पता चलता है कि नर युग्मक की संरचना क्या है। जब नर युग्मक की संरचना देखते हैं तो इसमें यह पता चलता है कि दो चोल होते हैं, बाह्य चोल एक अंतः चोल, बीच में दो केंद्रक, दो, एक केंद्रक होता है, एक बड़ी छोटी कोशिका होती है। बड़े बड़े केंद्रक को बोलते हैं नलिका केंद्रक या छोटी कोशिका को बोलते हैं जनन कोशिका, जो आगे चल करके इस जनन कोशिका से ही क्या होता है, दो नरयुग्मक बनते हैं। कितने नरयुग्मक? आगे चल करके दो नरयुग्मक का निर्माण, दो नरयुग्मक का निर्माण जो होता है ये सिंबल होता है नरयुग्मक का। तो दो नरयुग्मक का निर्माण होता है किससे? जनन कोशिकाओं से आगे चल करके होता है। सो फिलहाल हम यहाँ पे थोड़ा सा और बात कर लेते हैं। जब इसका वर्णन करेंगे तो क्या कहेंगे कि क्या होता है बाह्यचोल? तो बाह्यचोल जो होता है यह बाहर से रक्षा करता है। यह बाहर से क्या है? रक्षात्मक आवरण है। कौन सा आवरण है? रक्षात्मक आवरण है। यह आवरण है, क्यों रक्षात्मक आवरण है? क्योंकि रोगाणु से, किससे बच्चों? रोगाणु से रक्षा करता है। किससे रक्षा करता है? रोगाणु से रक्षा करता है। किससे रक्षा करता है? रोगाणु से रक्षा करता है। क्लियर है जी? तो रोगाणु से रक्षा कौन करता है? बाह्यचोल करता है। किसका बना होता है बाह्यचोल? तो यह बना होता है, यह बना होता है स्पोरोपोलेनिन का। तो जब यह स्पोरोपोलेनिन का बना होगा, स्पोरोपोलेनिन के बनने के कारण ही क्या होता है, यह सुरक्षात्मक आवरण होता है। यह स्तर कैसा होता है? यह स्तर खुरदरा होता है। कैसा होता है? खुरदरा होता है। कैसा होता है बच्चों? खुरदरा होता है। क्लियर है जी? और इसमें क्या पाए जाते हैं? इसमें छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं।
इसी स्तर में क्या होते हैं? दो छोटे छिद्र पाए जाते हैं, दो छोटे छिद्र पाए जाते हैं। और इन दोनों छोटे छिद्र को क्या कहते हैं बच्चों? तो दोनों छोटे छिद्र को बोलते हैं जनन छिद्र। क्या बोलते हैं? जनन छिद्र कहा जाता है। तो क्या होता है? परागकोश, परागकण में होते हैं छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं, जिसे जनन छिद्र या जेनाइटल पोर या जर्म पोर कहते हैं। इंग्लिश में क्या कहते हैं बच्चों? जर्म पोर के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? जर्म पोर के नाम से जाना जाता है, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा है। ठीक है जी, तो ये हो गया बाह्यचोल के बारे में। क्लियर है जी। अब हम बात कर लेते हैं अंतःचोल की बात कर लेते हैं। किसकी बात कर लेते हैं? ये तो हो गया बाह्यचोल के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं अंतःचोल की। किसकी बात कर लेते हैं? अंतःचोल की बात कर लेते हैं। जैसे ही हम बात करेंगे अंतःचोल की, किस चोल की? अंतःचोल की बात करते हैं तो अंतःचोल किसका है? परागकण का अंतःचोल है, जिसे इंग्लिश में क्या कहा जाता है? इनटाइन। इन माने होता है में, है ना, इन माने होता है में माने अंदर। तो इंटाइन जो होता है वह बना होता है पेक्टोसेलुलोज का। किसका बना होता है? पेक्टोसेलुलोज का। और पेक्टोसेलुलोज जो होता है एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। पेक्टोसेलुलोज का बना स्तर, पेक्टोसेलुलोज का बना स्तर है ना, बना स्तर मुलायम होता है। कैसा होता है? मुलायम होता है। और ये भीतरी स्तर है, मुलायम होता है। और इससे क्या होता है? इस स्तर से, अंतःचोल से क्या होता है? इससे परागनलिका का निर्माण होता है। ये भी ध्यान दीजिएगा, इससे क्या होता है? इससे परागनलिका का निर्माण होता है बच्चों। किसका निर्माण होता है? परागनलिका का निर्माण होता है। तो किससे परागनलिका का निर्माण होता है? एग्जाम में पूछ दे तो कहेगा परागकण के अंतःचोल से। परागकण के अंतःचोल से परागनलिका का निर्माण होता है। परागकण का अंतःचोल किसका बना होता है? पेक्टोसेलुलोज का बना होता है। परागकण का अंतःचोल कैसा होता है? मुलायम होता है। इतना सारा चीजें समझ में आ गया। परागकण का अंतःचोल क्या बच्चों? मुलायम होता है, ठीक है जी। और परागकण का अंतःचोल किसका? पेक्टोसेलुलोज का बना होता है। और इस किसका निर्माण होता है? परागनलिका का निर्माण होता है। कोई दिक्कत है बच्चों? तो इस प्रकार से मैंने परागकण की संरचनाओं के बारे में अध्ययन कर लिया, यानी नरयुग्मकोद्भिद का निर्माण कैसे होता है, नरयुग्मकोद्भिद की सूक्ष्मदर्शीय संरचना क्या है। चलिए हम थोड़ा सा इसको रिवीजन कर लेते हैं। क्लियर है जी? तो क्या हुआ, जैसे इधर चतुष्क लघु बीजाणु बने, परिवर्धन करके एक परागकण बना। परागकण की संरचना का जब हम वर्णन करते हैं तो हम ये देखते हैं कि इसमें साइटोप्लाज्म होता है और बाहर दो स्तर होते हैं, जिसे बाह्यचोल और अंतःचोल कहते हैं। और बाह्यचोल जो होता है यह कैसे स्पोरोपोलेनिन का बना होता है और स्पोरोपोलेनिन का बना स्तर रक्षात्मक होता है और क्या होता है, कठोर होता है, खुरदुरा होता है और इसमें दो छिद्र पाए जाते हैं जिसे जनन छिद्र कहते हैं। ठीक है जी, क्लियर है जी। इतना इतना क्लियर होने के बाद हमें पता चलता है कि इसमें एक बड़ा सा केंद्रक पाया जाता है जिसका नाम है वर्दी या नलिका केंद्रक, जिसका कोई कार्य नहीं है। और एक जनन केंद्रक पाया जाता है। यह जनन केंद्रक आगे चल करके दो नरयुग्मक का निर्माण करता है। बच्चों इतना सारा मेहनत अगर हम कर रहे हैं तो आपका भी हक बनता है इस वीडियो को शेयर कर दे, लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे। ठीक है जी, बहुत ही छोटा टॉपिक में मैंने खत्म करना और ऐसे ही पूरा वीडियो खत्म करके मुझे सिलेबस भी खत्म करना है। क्लियर है जी। चलिए, मैं जानता हूं आप लोग आगे हैं, बहुत आगे हैं, लेकिन रिवीजन करिए, बहुत ही अच्छा कंटेंट मिलेगा आपको। तो अंतःचोल पेक्टोसेलुलोज का बना होता है, यह एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है और इससे बना स्तर मुलायम होता है। मुलायम स्तर क्या करता है, आगे चल करके फूल जाता है वर्तिकाग्र पर। वर्तिकाग्र पर फूलने के बाद ये परागनलिका का निर्माण होता है। यानी परागकण का अंकुरण कहाँ होगा? वर्तिकाग्र पर होगा। कहाँ होगा बच्चों?
वर्तिकाग्र पर होगा। तो अगला मेरा जो टॉपिक होगा, आप लोग को हम बता दें कि अगला टॉपिक हमारा जो होगा मादा जननांग होगा, जिसको हम स्त्री केसर कहते हैं। स्त्री केसर की हम बात कर लेते हैं, फिर हम परागण या Pollination की चर्चा करेंगे। तो खास करके इतना ही। अब अगर देखना है परागण क्या है तो उसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिएगा। सो बाद में हम लोग पढ़ेंगे किसके, मादा या स्त्री केसर की बात करेंगे, यानी मादा जननांग की, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।